नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात करने वाले हैं SHRENIK LTD के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि काफ़ी सारे स्टॉक्स इस समय दस रुपये से नीचे ट्रेड कर रहे हैं। तो क्या है कि ऐसे स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को अपॉर्चुनिटी होती है वापस से, क्या है कि लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा रिटर्न जो है हमें इन स्टॉक से देखने को मिल सकता है। तो ये भी एक ऐसा ही स्टॉक है, लगभग पाँच रुपये से नीचे इस समय आपको ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। काफ़ी दिन हो गए हैं लगातार जिस तरीके के मोमेंटम हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को बीच में मिला भी था, बट अभी फिलहाल में आपको ये वापस से जो है चार रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं अपॉर्चुनिटी किस तरह की हो सकती है लॉन्ग टर्म के प्रोस्पेक्टस अगर देखने की कोशिश करें तो। तो उससे पहले क्या है कि आपको कंपनी की प्रोफाइल क्या है, कंपनी का बैकग्राउंड क्या है, रिजल्ट्स जो है उसके किस तरीके से आते हैं, क्वार्टरली रिजल्ट्स के अंदर किस तरीके से चेंजेस देखने को मिल रहे हैं और साल दर साल जो है किस तरीके की परफॉर्मेंस हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है, कंपनी कितनी पुरानी है, ये सारी चीज़ें अगर आप ऑब्जर्व करके चलेंगे तो कहीं जाकर आप अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। बात करें दोस्तों अगर श्रेणिक के बारे में, तो श्रेणिक बेसिकली कम कंपनी करती क्या है, तो कंपनी जो है मैन्युफैक्चरर्स पेपर्स, पेपर का निर्माण करती है, पेपर्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है, जिसका प्रयोग जो है नोटबुक बनाने में, और हमारे जो है बहुत सारे पेपर्स होते हैं जैसे कि फोटोकॉपी के लिए पेपर्स यूज होते हैं, उनका निर्माण करती है, कोटेड पेपर्स हो गए, प्रिंटिंग पेपर्स हो गए, और टोल ट्राइज पे बुक्स हो गई, मैगजीन्स हो गई, लेटर्स हो गए, आर्ट्स हो गए, बिस्टर पैक्स हो गए। तो इस तरीके से काफ़ी सारे पेपर्स हैं जिनका निर्माण ये कंपनी करती है। बिजनेस मॉडल बहुत ही अच्छा है। आप जानते हैं कि बहुत सारी चीज़ों के अंदर अभी भी पेपर का यूज़ हो रहा है। अब मानते हैं कि अभी फ़िलहाल में क्या है कि जिस तरीके से अभी प्रधानमंत्री की जो स्कीम है उसमें पेपरलेस वर्क करने के लिए कहा जा रहा है, बट क्या है कि कंपनी इतनी भी अभी फ़िलहाल में जो है लॉस में नहीं डूबी है, कंपनी अभी भी इतनी बर्बाद नहीं हुई है, क्योंकि पेपर का यूज़ अभी लॉन्ग टर्म में आपको देखने को मिलता ही रहेगा। तो फिलहाल में क्या है कि काफ़ी दिन हो गए हैं जिस तरीके से स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली है। अभी फिलहाल में क्या क्या फंडामेंटल्स, क्या फ्यूचर प्रोस्पेक्टस जो है कंपनी के हो सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करें स्टॉक्स के बारे में तो लगभग चार रुपये दस पैसे के आसपास आपको स्टॉक्स देखने को मिल रहा है और इंट्राडे के दौरान लगभग ढाई परसेंट से ज़्यादा की आपको तेजी देखने को मिल रही है। तो फिलहाल में मजबूती देखने को मिल रही है इतने छोटे से लेवल पे होने के बाद भी। अगर बात करें पिछले पाँच दिनों के अंदर किस तरीके की चाल देखने को मिली है तो कभी ऊपर कभी नीचे आपको इसी तरीके की चाल स्टॉक्स के अंदर फिलहाल में देखने को मिल रही है। अब दोस्तों देखते हैं कि लॉन्ग टर्म में ये स्टॉक्स हम लोगों को किस तरीके से दिखाई देता है, क्योंकि क्या है कि लॉन्ग टर्म के प्रोस्पेक्टर से हम ये ऑब्जर्व करने की कोशिश करेंगे कि फिलहाल में जो है क्या चाल हमें स्टॉक्स के अंदर बनती हुई नजर आ सकती है। तो फिलहाल में क्या है कि ये स्टॉक्स आपको लगभग पाँच रुपये साठ पैसे से भी ऊपर देखने को मिल रहा था और वहाँ से लगातार हमें स्टॉक्स के अंदर पिछले एक महीने में गिरावट देखने को मिली है। अगर देखें तो नीचे की तरफ लगभग कितना नुकसान आप लोगों को हुआ है, लगभग थर्टी परसेंट के आसपास आपको नुकसान जो है इस कंपनी के अंदर होता हुआ नजर आ रहा है। फिलहाल दोस्तों बात करें तो छह महीने के दौरान किस तरीके की मजबूती, किस तरीके की वीकनेस हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली है, तो आप जानते हैं कि जिस तरीके से हम लोगों को शॉर्ट टर्म के अंदर मूवमेंट देखने को मिलते हैं, कभी ऊपर कभी नीचे के जिस तरीके से चार्ट पैटर्न बनते हुए नजर आते हैं, बट लॉन्ग टर्म में कई बार क्या होता है कि अच्छी खासी वैल्यू जो है आपको स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलती रहती है।
तो अगर लॉन्ग टर्म की बात करें तो पिछले छः महीने में ये स्टॉक्स आपको चौबीस रुपये के आसपास देखने को मिल रहा था। छः अक्टूबर 2020 की बात है, अभी ज़्यादा दिन नहीं हुए और वहाँ से एकदम से हमें इस कंपनी के अंदर जो है गिरावट देखने को मिली और ये स्टॉक्स आपको नीचे चार रुपये के आसपास अभी तक जो है ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। अगर बावन वीक लो देखें तो लगभग तीन रुपये पचानवे पैसे का बावन वीक लो बनता हुआ नजर आया है। कहने का मतलब ये कि अभी फिलहाल ये स्टॉक्स है ये अभी अपने बावन वीक लो के आसपास ही ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। अब देखते हैं पाँच साल के दौरान किस तरीके की चाल बनती हुई नजर आई है। तो काफ़ी जो है 2018 के अंदर उथल पुथल हमें इस कंपनी के अंदर देखने को मिला करती थी। सौ रुपये से भी ऊपर ये स्टॉक्स आपको हुआ करता था। लगातार गिरावट का सिलसिला बनता रहा और मार्च के दौरान भी अगर बात करें तो छः रुपये के आसपास की कंपनी का प्राइस आपको देखने को मिला था। वहाँ से अच्छी खासी रिकवरी हमें इस कंपनी के अंदर देखने को मिली और लगभग पच्चीस रुपये से भी ज़्यादा के चार्ट पैटर्न बनते हुए नजर आए। बट फिर वापस से जो है हमें इसके अंदर उसी तरीके से गिरावट का सिलसिला बनता हुआ नजर आया और अब अपने जो प्रीवियस लो थे उनको भी ब्रेक करने के बाद में और भी नीचे के लो बनाता हुआ नजर आ रहा है। तो क्या है कि कंपनी कितनी पुरानी है, कंपनी की फिलहाल में वैल्यू किस तरीके की देखने को मिल रही है, कंपनी के ऊपर कर्जा कितना है। अभी अगर आप ओवरऑल कंक्लूजन निकालने की कोशिश करेंगे तो 2017 के अंदर ये कंपनी जो है एन एस सी बी एस सी के अंदर लिस्टेड हुई थी, तब से लेके अब तक जो है अच्छी खासी गिरावट आपने इसके अंदर देखने को मिल चुकी है। बाकी क्या है कि आपको जो जिस तरीके से 2017-18 के दौरान चाल देखने को मिली थी, तो क्या इसी तरीके की चाल देखने को मिलेगी लॉन्ग टर्म में? क्या ये शेयर आपको वापस से ऊपर जाता हुआ दिखाई दे, दे सकता है या फिर इतने ही मल्टीबैगर रिटर्न जो है आपको स्टॉक से देखने को मिल सकते हैं? चलिए दोस्तों बात करें इसके फंडामेंटल्स के बारे में, क्योंकि क्या है कि अगर आप फंडामेंटल्स ऑब्जर्व कर लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि स्टॉक्स कितना मजबूत दिखाई दे रहा है। तो बावन वीक लो की बात करें तो लगभग दो रुपये के आसपास आपको जाता हुआ दिखाई दिया। मार्केट कैप की बात करें तो लगभग 250 करोड़ का मार्केट कैप है। डिविडेंड भी ये कंपनी हम लोगों को प्रोवाइड करा रही है, तो छोटी सी वैल्यू पर होने के बाद भी ये कंपनी हम लोगों को डिविडेंड प्रोवाइड करा रही है। अब बात करते हैं डेप्ट की, तो कंपनी पे फिलहाल की डेट में लगभग 174 करोड़ रुपए का कर्जा भी देखने को मिल रहा है। अर्निंग पर शेयर देखें तो वो भी हम लोगों को हल्का सा पॉजिटिव ही देखने को मिल रहा है, पॉइंट जीरो एट रुपए के आसपास। अब दोस्तों देखते हैं कि हम लोगों को इसके अंदर किस तरीके की ग्रोथ देखने को मिल रही है। चार्ट पैटर्न में आपने देख ही लिया जिस तरीके से हम लोगों को लगातार जो है कंटिन्यूसली स्टॉक्स के अंदर गिरावट देखने को मिली है। अब पीयर कंपैरिजन में बात करें तो छठे नंबर पर ये कंपनी आती है बाकी की अदर जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उनके मुकाबले। अब देखते हैं सेल्स ग्रोथ किस तरीके से देखने को मिल रही है। तो पाँच साल के दौरान लगभग चौबीस परसेंट का अप देखने को मिला, तीन साल के दौरान लगभग बाईस परसेंट का अप देखने को मिला, एक साल के दौरान लगभग चार परसेंट की नेगेटिव जो है आपको इसके अंदर ग्रोथ देखने को मिल रही है। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करते हैं तो पाँच साल में मजबूत स्थिति में देखने को मिल रहा है, तीन साल के दौरान भी अच्छी खासी वैल्यू जो है आपको अप होती हुई नजर आई है, एक साल के दौरान भी आपको अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिल चुका है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो देखिए पाँच साल के दौरान लगभग अठारह परसेंट का जंप, तीन साल के दौरान लगभग अठारह परसेंट की मजबूती देखने को मिल रही है और अगर बात करें तो एक साल की तो लगभग सिक्सटीन परसेंट से ज़्यादा की हम लोगों को पॉजिटिवनेस देखने को मिल रही है। आर ओ सी की बात करें तो इसके अंदर भी हम लोगों को पाँच साल के दौरान अच्छी खासी स्थिति देखने को मिल रही है। तीन साल की बात करें तो लगभग चौदह परसेंट की आपको जंपिंग देखने को मिल रही है। तीन साल, एक साल की बात करें तो लगभग तेरह परसेंट के आसपास आपको मजबूती देखने को मिल रही है। अब बात करते हैं दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में।
तो दोस्तों देखिए, अगर हम प्रमोटर्स की बात करें तो लगभग 73% के आसपास प्रमोटर्स की होल्डिंग बनती हुई नजर आ रही है, जिसमें से 8% से ज़्यादा की प्लेज होल्डिंग्स है। कहने का मतलब है कि 8% से ज़्यादा के शेयर जो हैं प्रमोटर्स ने गिरवी रखे हुए हैं। तो ये दिसंबर 2019 का आंकड़ा डेटा जो है यहाँ पे दिखाया हुआ है। बाकी 2020 की कोई डिटेल यहाँ पे फिलहाल में नज़र नहीं आ रही है। अब देखते हैं दोस्तों कि रिजल्ट्स किस तरीके से रहे हैं। देखिए, क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखने की कोशिश करते हैं, उसके बाद ईयर बाय ईयर देखेंगे तो दिसंबर 2019 के अंदर 201 करोड़ के आसपास नेट सेल्स होती हुई नजर आई। उसके बाद ये सेल्स आपको कम होती हुई नजर आई लगातार। देखिए, एक सौ उनतालीस करोड़ मार्च 2020 के अंदर, जून 2020 के अंदर 58 करोड़, उसके बाद जो है सितंबर का क्वार्टर जो हुआ लगभग 176 करोड़ के आसपास आपको सेल्स के अंदर इंप्रूवमेंट देखने को मिली। अब बात करते हैं दोस्तों प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, तो लगभग 2.57 करोड़ के आसपास आपको देखने को मिल रहा है। उसके बाद ये लगातार जो है आपको गिरता हुआ नजर आया। उसके बाद में अब अगर बात करें तो अच्छा खासा उछाल आपको जो है प्रॉफिट के अंदर देखने को मिल चुका है। अब देखते हैं कि ईयर बाय ईयर किस तरीके के चेंजेस हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल रहे हैं। तो अगर 2016 की बात करें तो तीन सौ उनतीस करोड़ के आसपास आपको नेट सेल्स के अंदर ग्रोथ देखने को मिल रही थी। उसके बाद मार्च 2017 427 करोड़ बढ़ के हो गया। उसके बाद मार्च 2018 पाँच सौ तिरानवे करोड़ बढ़ के हो गया। उसके बाद मार्च 2019 836 करोड़ बढ़ के हो गया। उसके बाद बात करें मार्च 2020 तो सात सौ पचानवे करोड़ के आसपास आपको होता हुआ नजर आया। तो कहने का मतलब है कि पिछले चार सालों में, पिछले पाँच सालों में जो इससे पहले के चार साल रहे उनके अंदर हम लोगों को गजब का इंप्रूवमेंट देखने को मिला। बट मार्च 2020 के अंदर हम लोगों को इसके अंदर थोड़ी गिरावट देखने को मिली है। अब बात करें प्रॉफिट की, तो देखिए तीन करोड़ के आसपास 2016 में प्रॉफिट होता हुआ नजर आया और चार करोड़ के आसपास आपको जो है 2017 में, फिर बढ़ के हो गया सात करोड़ से ज़्यादा, फिर हो गया लगभग ग्यारह करोड़ से ज़्यादा। अभी भी फिलहाल में अगर देखेंगे तो प्रॉफिट आपको जो है पिछले कई सालों की तुलना में मैक्सिमम दिखाई दे रहा है। तो ये भी एक पॉजिटिव चीज़ जो है इस कंपनी के लिए हो सकती है। तो काफ़ी अच्छी स्थिति अब तक निकल के आ रही है। अब बात करते हैं डिविडेंड की, तो क्या ये कंपनी हम लोगों को डिविडेंड भी प्रोवाइड कराती है? तो जी हाँ, बिल्कुल, ये आपको डिविडेंड भी प्रोवाइड कराती है। 2019 और 2018 के अंदर दो बार ये कंपनी अब तक डिविडेंड प्रोवाइड करा चुकी है। जैसे कि आप जानते हैं कि 2017 के अंदर ये शेयर एनएसई बीएसई के अंदर लिस्टेड हुआ था, तब से लेके अब तक जो है कंपनी दो बार हम लोगों को डिविडेंड प्रोवाइड करा चुकी है। तो 2020 के अंदर जो है ये इस कंपनी के द्वारा हम लोगों को कोई डिविडेंड प्रोवाइड नहीं कराया गया। बाकी बात करें अगर बोनस शेयर्स की, तो बोनस शेयर्स हुआ नहीं है। राइट इशू की बात करें तो वो भी नहीं हुआ है। स्प्लिट ये स्टॉक्स आपको जरूर एक बार होता हुआ नजर आया 2018 के दौरान स्प्लिट हुआ है और अभी फिलहाल में तो यही न्यूज़ इसके अंदर निकल के आ रही है। बाकी अगर वैल्यूएशंस के हिसाब से देखने की कोशिश करें तो लगातार जो है हम, हम लोगों को कंपनी के अंदर साल दर साल अच्छा खासा इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों हज़ार पाँच सौ रुपये इन्वेस्टमेंट करने में कोई परहेज नहीं है, कोई बुराई नहीं है, क्योंकि क्या है कि अगर लॉन्ग टर्म में आपको ये स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को उछाल देखने को मिला तो अच्छे खासे रिटर्न जो है आप इस स्टॉक से भी कमा सकते हैं। बट उसके लिए क्या होगा कि आपको इंट्राडे से थोड़ा सा विराम लेना पड़ेगा, ब्रेक लेना पड़ेगा, आपको डिलीवरी में ही आना पड़ेगा। तो डिलीवरी में आएंगे तो आप ज़्यादा बेटर जो है पोजीशंस में बैठ सकते हैं। दोस्तों मैं बार बार बताता हूँ कि डिलीवरी में आप जो है होल्ड करेंगे तो अच्छे खासे रिटर्न आपको डिलीवरी में बनने की ज़्यादा संभावना रहती है। अगर किसी का Demat Account ओपन नहीं है तो वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर Demat Account ओपन का लिंक दिया हुआ है, वहां से Demat Account ओपन करा सकते हैं। डिलीवरी में किसी भी तरीके का कोई ब्रोकरेज चार्ज नहीं है, चाहे एक दिन होल्ड कीजिएगा, चाहे दस दिन, चाहे सौ दिन, तो इससे अच्छी कोई बात ही नहीं होगी।
दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.